मेरा नाम प्रिंस मिश्रा है और आप ek news24 देख रहे हैं। अभी हम लोग जो है इंजीनियर हेमंत कुमार के पास बैठे हुए हैं और काफ़ी विवादों में रहा है भागलपुर सुल्तानगंज का जो अगवानी पुल है, उन चीज़ों को लेकर के मैं आज बात करने वाला हूँ। तो क्या लगता है कि सर अगवानी पुल जो है लगातार दो बार घटना जो है घट चुकी है वहाँ पे, एक बार हवे में पुल गिर जाती है, कभी कुछ हो जाती है, लेकिन उस पर जो है किसी भी प्रकार का प्रतिक्रिया सरकार की तरफ से या जांच अभी तक पूर्ण नहीं की गई है। क्या लग रहा है आपको?
तो साफ झलक रहा है, इसमें लगने वाली बात ही नहीं है कि बिना आंधी तूफान के 1700 करोड़ का पुल गिर जाता है और आज तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई, ना ही उस ठेकेदार पे जिसने उस काम को कर रहे थे। उसका एक और रॉडिक कंसल्टेंट है जो अथॉरिटी इंजीनियरिंग सर्विस है, उसका काम ही है कि हर एक पॉइंट पे चेक करना, डिज़ाइन में कुछ चेंज करना तो कर सकता है। बावजूद उसके कोई कार्रवाई नहीं हुई, यहाँ तक कि जांच तक नहीं हुआ। मुख्यमंत्री जी बोले थे कि पंद्रह दिन के अंदर जांच रिपोर्ट करके जो भी दोषी होगा उसको तत्काल सज़ा देंगे, लेकिन उसको सज़ा नहीं मिल रहा है और वो नया-नया काम शुरू कर दिया। अभी दिघवारा और शेरपुर दिघवारा पुल का उसने उद्घाटन किया है, शिलान्यास किया है, काम शुरू करेगा। Digha Sonpur four lane bridge वो भी एसपी सिंगला को मिला हुआ है।
अच्छा, दे, देश के सबसे नामी प्रचलित जो है एसपी सिंगला कंपनी कंस्ट्रक्शन जो है वो बड़े-बड़े पुल को, पुल का जो निर्माण होता है उसका कंस्ट्रक्शन वो लेते हैं। तो क्या लगता है कि इतने नामचीन कंपनी बार-बार एक ही जगह दो हादसा, तो क्या लग रहा है कि इस पर उनको प्रतिक्रिया देना चाहिए? और ये जो हादसा हुआ सर, इस किन कारणों, कारणों से हुआ है? क्योंकि आप एक इंजीनियर हैं तो आपको अनुभव है कि किन किन बातों को ध्यान में रख करके उनको करना चाहिए था।
देखिए, इसका जो डिज़ाइन किया था विदेशी कंपनी है, जर्मन की कंपनी है, उसने डिज़ाइन किया। उस डिज़ाइन के बाद उसका अप्रूवल लिया गया उसके डिज़ाइन का, जो दिल्ली आईआईटी इन्वॉल्व है उसमें, प्लस हैदराबाद की दो कंपनियां हैं, इन लोगों ने उस डिज़ाइन को अप्रूव किया। उसके बाद काम शुरू हुआ। 2023 में ख़त्म होना था। पुल गिरने के बाद कहा जा रहा है कि डिज़ाइन में खाम, खामी थी, तो फिर गलती किसका है? बिहार सरकार के इतने इंजीनियर हैं, आखिर कुछ तो वजह होगा क्यों गिर गया पुल। पीआईएल हुआ, हाई कोर्ट ने आदेश दे दिया कि ठीक है अपने खर्च से वो बना लेगी, लेकिन हाई कोर्ट तो वही आदेश करेगी जो उसके पास पेश किया जाएगा। सवाल अभी भी उठ वहीं पे खड़ा है कि पुल गिर गया। अब मान लीजिए आप बना दीजिएगा अपने खर्चे से, तो किस डिज़ाइन पे बनेगा?
लेकिन बिहार के डिप्टी सीएम उन्होंने तो कहा कि डिजाइन में फॉल्ट था, इसलिए इसके लिए जो है हम लोग उनको ध्वस्त करवा दिए।
अब मछली को बोल के ध्वस्त करा दिए तो अलग बात है, मछली दौड़ गई तो पुल गिर गया। और डिज़ाइन में फॉल्ट है तो बताएं ना, सुपर स्ट्रक्चर में फॉल्ट था, सब स्ट्रक्चर में था, केबल स्ट्रक्चर में था, या फिर डिज़ाइन मिक्स उनका गड़बड़ था, कंक्रीट डिज़ाइन मिक्स गड़बड़ था, स्टील कलर का डिज़ाइन गलत था। एक बताए वो कहाँ पे गड़बड़ था। और दूसरा जो बना रहे हैं उसी आधार पे, उसी बेस पे कैसे बनेगा, ये कोई इंजीनियर समझा दें। उस डिज़ाइन कंपनी तो कंस्ट्रक्शन कंपनी है, कुछ भी बोल दी। तेजस्वी यादव जी टेक्निकल नॉलेज नहीं है, लेकिन यहाँ डिपार्टमेंट है, सचिव हैं, सेक्रेटरी हैं, एमडी हैं, उसके ऊपर मंत्री है, नीचे पूरा इंजीनियर का सीरीज है। एक इंजीनियर को पकड़ा जाता है, एक करोड़ रुपया मिलता है, दोबारा क्या हुआ उसका? तो सरकार पूरी तरह इन्वॉल्व है, भ्रष्टाचार का बोलबाला यहाँ पे। और नतीजा देख लीजिए, कोई सुनने वाला नहीं, कोई पूछने वाला नहीं, कोई पत्रकार का हिम्मत नहीं है कि उसके ऊपर सवाल करे।
अच्छा, क्या लगता है कि एसपी सिंगला कंपनी इतनी बड़ी कंपनी है कंस्ट्रक्शन की, तो क्या लगता है कि आपने जो ये मुहिम चलाया है कंस्ट्रक्शन, वो जो घटना बार बार हुई है दो बार लगातार, तो इसको लेकर के आपने अगला कदम क्या सोचा और, और अब तक आपकी जो प्रक्रिया है आपने जो जारी रखा था उसको लेकर के अभी तक कुछ जानकारी दे सकते हैं क्या?
देखिए, जब पुल गिरा चार जून को, उससे पहले अप्रैल तीस अप्रैल 2022 को दो पिलर नंबर पाँच और चार गिरा था। ये कहा गया कि आंधी तूफान आया, हम तैयार नहीं थे, फिक्स नहीं था पूरा, पुलिया गिर गया, ठीक है कोई बात नहीं। उसके बाद इन लोगों ने उसका सेफ्टी ऑडिट कराया रॉडिक सॉरी रुड़की आईआईटी से। रुड़की आईआईटी का रिपोर्ट आने के पहले काम चालू रखा उन्होंने और नतीजा ये निकला कि चार जून को पूरा का पूरा नौ दस ग्यारह नंबर पिलर गिर गया। अब गिरने के बाद मैं खुद साइट विजिट किया। साइट विजिट करने के बाद यहाँ पे मुख्यमंत्री से मिलने के लिए दो बार टाइम मांगा, नहीं दिए। डिप्टी सीएम को हमने लेटर दिया, नेशनल एनजीटी को दिया हमने, ग्रीन ट्रिब्यूनल को लेटर दिया, नितिन गडकरी से टाइम मांगा कि इसके लिए कम से कम पता चले। बाईस बारह करोड़ जो जनता है बिहार की, उसके एक एक पैसे का लगा हुआ है उसमें, किसी एक आदमी का नहीं है। तो अगर वो गिरा, क्यों गिरा, ये तो जनता जानना चाहिए। अभी तक कोई जानकारी नहीं मिला, कोई सुनने वाला नहीं है। एक पीआईएल हुआ है, वो अभी डिस्पोजल हो गया उसका, क्योंकि कोर्ट ने बोल दिया, माननीय न्यायालय ने बोल दिया कि ठीक है अपने खर्चे में बना रहा है तो बना दे। लेकिन सवाल ये है कि गिरा कैसे, आपको पता ही नहीं है पुल, आप बनाएंगे कैसे उसको, और फिर गिर जाएगा तो उसका कौन लेगा गारंटी। तो अगला हम लोग वेट एंड वॉच कर रहे हैं, अगर कुछ नहीं हुआ फिर से माननीय न्यायालय के शरण में जाएंगे और एक एक पैसे का हिसाब हमें सरकार से लेना है।
ये थे हमारे साथ इंजीनियर हेमंत कुमार, जिनको सुन रहे थे। इस पे आपकी क्या राय है आप हमको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।